आपने एक चीज हमेशा नोटिस की होगी कि जब भी आप किसी घर में डोर्स और विंडो को देखते हैं तो वहां पर आपने ये जरूर देखा होगा कि उसके साइज हमेशा एक जैसे नहीं होते हैं। यानी कि मेन door का साइज अलग होता है या फिर आपके बाथरूम के door का साइज अलग होता है, आपकी हॉल की जो विंडो होती है उसका साइज अलग होता है और किचन रूम के ऊपर जो विंडो होती है उसका साइज अलग होता है। क्योंकि जैसे जैसे आपकी रूम चेंज हो जाती है उसी तरह से आपके डोर्स और विंडो की साइज भी चेंज हो सकती है। तो अगर आपने गलत door फ्रेम अपने घर के लिए लगवा ली तो आगे चल के आपको दिक्कत हो सकती है। अब आज के इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि आपके घर में जो डोर्स और विंडो होती है आखिर उनका साइज कितना होना चाहिए। तो पहले हम door के बारे में देखते हैं, उसके बाद हम विंडो के बारे में देखेंगे। तो देखिए, जहां तक बात आती है आपके घर का जो मेन door होता है उसके लिए आपको जो door फ्रेम इस्तेमाल करनी है उसका साइज साढ़े तीन फीट बाय सात फीट होना चाहिए। इसका कारण यह होता है कि आपको अक्सर ही आपके घर के अंदर कोई फर्नीचर या फिर बड़ा सामान ले जाना होता है, जिस वजह से आपके door का साइज जो है वो थोड़ा सा बड़ा होना चाहिए बाकी रूम के कंपैरिजन में। अब ये जो मेन door का साइज हमने देखा है साढ़े तीन फीट बाय सात फीट, यह मिनिमम आपको मेन door के लिए रखना ही है। वैसे तो आजकल बड़े door का भी चलन है मेन door के लिए, जो कि दिखने में अच्छे दिखते हैं, जिनकी हाइट आठ फीट तक ली जाती है और विड्थ जो है वो चार फीट से ज्यादा भी ली जाती है। पर ऐसे door को मेंटेन रख पाना बहुत ही मुश्किल होता है। इस वजह से अगर आपका रेगुलर घर है तो आप साढ़े तीन फीट बाय सात फीट के तरफ जा सकते हो। अगर हम बात करें बेडरूम की तो उसके लिए आप जो door फ्रेम लगवाएंगे तो उसका साइज तीन फीट बाय सात फीट तक होना चाहिए, जो कि एक comfortable साइज होता है आपके बेडरूम के लिए। और जहां तक बात आती है आपके मेन door को छोड़ने के बाद बाकी जो एक्सटर्नल डोर्स होते हैं उनके लिए भी आप तीन फीट बाय सात फीट की door फ्रेम को लगवा सकते हैं। और जीने के लिए जो टावर हम बनाते हैं उसका door भी आप तीन फीट बाय सात फीट तक रख सकते हो। अगर आपका किचन का इंटरनल door है तो वहां पर आप जो है तीन फीट बाय सात फीट की door फ्रेम लगवा सकते हैं या फिर सवा तीन फीट बाय सात फीट की door फ्रेम भी लगवा सकते हैं। और जहां तक बात आती है आपके घर का जो बाथरूम होता है वहां पर आपकी सबसे कम साइज वाली door फ्रेम आती है, जिसका साइज होता है दो फीट छह इंच बाय सात फीट। जैसे हमने door फ्रेम के बारे में देखा है उसी तरह से हमें ओपनिंग के बारे में भी पता होना चाहिए। ये जो ओपनिंग होती है वहां पर आपका door शटर नहीं आता है, तो अगर आपकी ओपनिंग हॉल से पैसेज के तरफ है तो आप साढ़े तीन फीट बाय सात फीट की ओपनिंग रख सकते हो। चलिए अब बात करते हैं आपके घर की जो विंडो है आखिर उनका साइज कितना होना चाहिए। अब आजकल जो आरसीसी घर बनते हैं वहां पर आप बड़ी से बड़ी विंडो को रख सकते हो। ये बड़ी विंडोज दिखने में अच्छी दिखती है, इसकी वजह से घर के अंदर ज्यादा रोशनी और ज्यादा हवा आ पाती है, तो ये बहुत सारे फायदे इस बड़ी विंडो के साथ होते हैं। पर ये चीज आपको जरूर ध्यान में रखनी चाहिए कि जितनी बड़ी विंडो होती जाएगी उतना ही उस विंडो का कॉस्ट बढ़ता जाएगा। जैसे कि उस विंडो को लगने वाली sliding window का कॉस्ट बढ़ेगा, ग्रेनाइट का कॉस्ट बढ़ेगा और तो और ग्रिल का भी कॉस्ट बढ़ेगा। तो इन चीजों को कंसिडर करने के बाद ही आप विंडो की साइज को डिसाइड कर सकते हो। अब ये जो विंडो की साइज है ये आपके रूम के साइज पर भी डिपेंड करती है। जनरली जो घर बनते हैं वहां पर आप हॉल के लिए, जो कि आपका सबसे बड़ा रूम होता है, तो वहां पर आप पांच बाय चार या फिर चार बाय चार की विंडो को रख सकते हैं। यहाँ पर जो हाइट होगी वो चार फीट आप रख सकते हैं और जो विड्थ है उसे पांच फीट तक रख सकते हो।
अब नेक्स्ट रूम के बारे में बात करते हैं जो कि है किचन। तो किचन में जनरली दो विंडोज को प्रोवाइड किया जाता है, जिनमें से एक विंडो का साइज होता है चार बाय चार का और दूसरी जो विंडो होती है जो कि आपके किचन प्लेटफॉर्म के एग्जैक्ट ऊपर आती है तो उसकी विड्थ ज्यादा होती है और हाइट कम होती है। जैसा कि आप अगले वीडियो में देख रहे हैं, यहाँ पर इस विंडो की हाइट आप तीन फीट या फिर साढ़े तीन फीट तक ले सकते हैं और जो विड्थ होगी वो आपको ज्यादा लेनी है, जैसे कि पांच फीट या फिर छह फीट, इतनी विड्थ आपको इस विंडो के लिए लेनी चाहिए। अब ये विंडो की हाइट कम इसीलिए होती है क्योंकि यहाँ पर नीचे की तरफ आपका गैस स्टोव होता है, हवा की वजह से वो बंद ना हो जाए, इसीलिए इस विंडो की हाइट को कम रखा जाता है बाकी विंडो की तुलना में। अब यहाँ पर नेक्स्ट रूम के बारे में बात करते हैं जो कि है बेडरूम। अब बेडरूम के लिए आप जो है चार बाय चार की विंडो को रख सकते हैं। जनरल जो बेडरूम होते हैं उनके लिए चार बाय चार का विंडो का साइज सफिशिएंट होता है। यहाँ पर दो विंडो आती है आपके बेडरूम में। और अगर हम बात करें आपके घर का जो बाथरूम और टॉयलेट होता है तो वहां पर जो विंडो होती है जिसे कि हम वेंटिलेटर कहते हैं तो उसका साइज कम से कम आपको दो फीट बाय दो फीट तक रखना चाहिए। टॉयलेट और बाथरूम में वैसे तो डेढ़ बाय दो फीट के वेंटिलेटर का भी इस्तेमाल किया जाता है, पर मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि दो फीट बाय दो फीट के वेंटिलेटर का ही इस्तेमाल करें, जिससे कि बाथरूम में जो भाप बनती है या फिर टॉयलेट में जो स्मेल आती है तो वहां पर हवा का बहाव सही से हो पाए और रोशनी भी अच्छी आपको मिल पाए। तो इसीलिए दो बाय दो के ऑप्शन की तरफ आप जा सकते हो। देखिए दोस्तों, ये जो डोर्स और विंडो के साइज हमने इस वीडियो में देखे हैं, उनकी वजह से आपके घर में अच्छा वेंटिलेशन और लाइट जो है वो आ पाएगी। आपके हिसाब से विंडो का साइज क्या होना चाहिए कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कर दीजिए। चैनल पे अगर आप लोग नए आए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए और इन तीनों वीडियो में से कोई एक वीडियो आपके जरूर काम में आ सकती है।